सल्मान खान के घर के आगे कहीं नहीं ठेरता है अक्ष्यकुमार का शांदार घर भाई जान के ठेकाने के आगे फीका है अजय देवगन का अश्याना फिल्म के मामले में ही नहीं फाम हाउस के मामले में भी सल्मान खान रईईस हैं अक्षय कुमार और अजय दिवगन उनके आगे कही नहीं ठेरते आपके यकीन नहीं तो इन तीनों ही एक्टर के फामाउस की पूरी डिटेल आपको कंपेर करके दिखाते हैं सबसे सस्ता विला है अक्षय कुमार का इस विला को अक्षय कुमार ने 10 साल पहले खरीदा था और वो भी महच 5 करोड में अक्षय कुमार का विला मुमई में नहीं बलकि गोवा जैसी खुबसूरत जगह पर है समंदर किनारे खरीदे के इस विला में अक्षय छुटियां बिताने पहुंसते हैं इस विला में पहुचने के बाद अक्षय कुमार का रोटीन भी चेंज हो जाता है समंदर किनारे होने के करड़ इस लगजरी विला में नेटबर्क की सुविदा नहीं आए इसलिए अक्षय यहां जब भी आराम फर्माने आते हैं तो देरी सही उड़ते हैं सलमान खान से पहले अजय देवगन के फामाउस के बारे में भी जान लीजिए महेंगे शौक रखने वाले अजय देवगन वालिवूड के ऐसे चुनिंदा एक्टेर हैं जिनका अपना फामाउस है अजय देवगन का शानदार फामाउस मुंबई के पास करिजत शहर में है अजय देवगन के फामाउस की कीमत है 35 करोड जो कि 28 एकड में बनाया गया है अजय देवगन के फामाउस में खेती बड़े पैमाने पर होती है इसके लावा सबजियां पैदा की जाती हैं बताया जा रहा है कि उनके फामाउस में पपीते के 4500 पेड़, केले के 5000 पेड़ और हरे जम उनके 500 पेड़ हैं। केसर और राम भी उनके फामाउस में उगाय जाते हैं। रायगड में हुए मेंगू फैस्वल में उनके फामाउस के आम तीन बार पैस प्राइस जीत चुके हैं अबास सल्मान खान की जिनका फामाउस सभी एक्टर से काफी बड़ा है और महेंगा भी है सल्मान खान का ये फामाउस पनवेल में है जो कि नवी मुंबई से दो गंटे की दूरी पर है 150 से एकड़वा फैले इस फामाउस को और पिता फामस नाम दिया गया है यहां सबजिया नहीं उगाई जाती है बलके सल्मान खान की सहुलियत के हिसाफशे से बनाया गया है बाकि किसी फिल्मी हीरो के पास फामाउस नहीं है सल्मान के श्ठिकाने की चर्चा पार्टियों की बज़े से अक्सर होती है सल्मान की जितनी भी क्लोज एक्ट्रेस हैं उन्हां यहीं पर कई बार देखा गया है यूलिया बेंतूरों, जैकरीन फर्नांडेसों या बलुश्या डिसूजा सब सल्मान खान के सिक्रेट अड़े पर स्पॉट की जा चुकी है खबर यह है कि रितिक रोशन का भी अब अपना फामाउस होगा लोणाबाला में तयार किया कि इस फामाउस में स्विंग पूल है जै में इस प्रोपर्टी को खरीदने से पहले रोशन फैमिली खंडाला और लोणाबाला में पलोड की तलाश कर रही थी लेकिन रितिक ने फामाउस को चुना रितिक रोशन इस फामाउस पर औरगनिक खेती करना चाहते हैं इसकी इंटीरियर डेजाइन ऐसी है कि आपका भी दिले से देखने के लिए मचल उठेगा तो दोस्तों आपको किसका फामाउस सबसे ज़्यादा अच्छा लगा कमेंट करके जरूर बताएं